नमस्कार, Apka Akhbar के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। मैं हूं प्रदीप सिंह। आज रविवार है तो रविवार विशेष का दिन है। आज बात करेंगे पॉलिटिकल डायनेस्टीज़ पर, बल्कि उसके बहाने भारतीय राजनीति के युवराजों पर। भारतीय राजनीति में वैसे तो इस समय युवराजों की एक बड़ी लंबी सूची है। अगर आप ज़िले तक चले जाएं तो ये सूची बड़ी लंबी मिलेगी, लेकिन हम उन सब की बात नहीं कर रहे हैं, इतना बड़ा विषय ले नहीं सकते हैं। तो हम सीमित दायरे में कुछ लोगों की बात करेंगे, कुछ नेताओं की बात करेंगे। हमने, हमको जब आज़ादी मिली तो हमने राजे रजवाड़ों को ख़त्म कर दिया। सारे जितनी प्रिंसली स्टेट्स थी सबका विलय हो गया भारत में। तो लगा कि ये जो सामंतवादी व्यवस्था थी, जो डायनेस्टी थी, वंशवाद था, उसको ख़त्म कर दिया। दूसरा कदम उठाया हमने इसे ख़त्म करने का, जब 1950 में संविधान बना और हम गणतंत्र बने। तीसरी कोशिश हमने इसको ख़त्म करने की की जब जमींदारी उन्मूलन व्यवस्था लागू हुई। तो लैंड रिफॉर्म और उससे पहले जो है गणतंत्र बनना, फिर उससे पहले राज्य रजवाड़ों का राज ख़त्म होना, ये तीन करने के बाद, तीन कदम उठाने के बाद देश को लगा कि अब हम उस पुरानी व्यवस्था से मुक्त हो चुके हैं। हम एक डेमोक्रेटिक कंट्री है जहां हर व्यक्ति बराबर है, चाहे वो पार्टी का अध्यक्ष हो, प्रधानमंत्री हो, मुख्यमंत्री हो और या सामान्य वोटर हो, सबका वोट एक है और वोट की कीमत एक है। ऐसा नहीं है कि मुख्यमंत्री है या प्रधानमंत्री है तो उसके वोट की कीमत ज़्यादा होगी। इसके बावजूद धीरे-धीरे, और बल्कि कहें इसके बीज जो है वो आज़ादी के पहले से ही पड़ने शुरू हो गए थे वंशवादी राजनीति के। जब मोतीलाल नेहरू ने गांधी जी पर और कांग्रेस पर दबाव डालकर जवाहरलाल नेहरू को कांग्रेस का पहली बार अध्यक्ष बनवाया था। वो इसमें कामयाब इसलिए हुए कि वो कांग्रेस पार्टी को, संगठन को चलाने के लिए बड़ी मात्रा में पैसा देते थे, आर्थिक रूप से सहायता करते थे, दूसरे, दूसरी तरह से मदद करते थे, अच्छे बड़े वकील थे, उस नाते भी मदद करते थे और इसमें वो कामयाब रहे। वहाँ से शुरू होती है वंशवाद की ये जो विष बेल है, वहाँ से शुरू होती है। उसको पाला पोसा जवाहरलाल नेहरू ने, जब उन्होंने इंदिरा गांधी को पार्टी का राष्ट्रीय अध्यक्ष बनवाया अपने प्रधानमंत्री रहते हुए। और फिर उसके बाद की कहानी आप सबको पता है, उसमें ज़्यादा विस्तार में जाने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन डायनेस्टीज़ के बारे में ये कहा जाता है, जो फिज़िकल और एस्ट्रोलॉजिकल गणना है उसके हिसाब से कि इनकी उम्र अमूमन 120 साल होती है और ये 120 साल होती है अगर एक विशेष युति हो, यानी एक विशेष कंजंक्शन हो, तब जो है 120 साल होती है। नहीं तो जैस, जिस तरह के कंजंक्शन हो, जिस तरह की युति हो, उसके हिसाब से उम्र होती है। तो लाइफ स्पैन जैसे होता है 120 साल का, और जिसका 120 साल का हो उसको ग्रेट ल्यूनर ईयर कहते हैं। उसी तरह से डायनेस्टीज़ का भी जीवन रेखा है, जो जीवन काल है, वो भी 120 साल का होता है। यहाँ माना यह जाता है कि लगभग 40 साल में मनुष्य परिपक्व हो जाता है, तो उसकी औसत आय जो मानी जाती है इस मामले में वो 40 मानी जाती है। लेकिन इन सबसे अलग है अपने देश में जो वंशवादी राजनीति है। देखिए, कोई भी मतलब व्यापार की दृष्टि से कहें, अर्थशास्त्र की दृष्टि से कहें, तो एक जो परंपरागत व्यापार है, व्यवसाय है, उसमें जब अगली पीढ़ी आती है, वो सब जो परंपरागत है वो अगली पीढ़ी चला पाए नहीं चला पाएगी, ये ये पक्का नहीं होता है। उसको विरासत में मिल तो जाता है, लेकिन वो व्यवसाय चलेगा कि नहीं चलेगा इस पर निर्भर करता है कि अगली पीढ़ी क्या करती है उसके साथ। अगर अगली पीढ़ी उसमें इन्वेस्टमेंट लेकर आती है नया, उसमें टेक्नोलॉजी लेकर आती है, उसमें वैल्यू एडिशन करती है, तो वो बिज़नेस और ज़्यादा आगे चलता है, व्यवसाय और ज़्यादा बढ़ता है। लेकिन अगर ये तीनों चीज़ें ना हों तो धीरे-धीरे उसका बंद हो जाना ही उसका प्रारब्ध होता है। इसी तरह से पॉलिटिकल डायनेस्टी में भी होता है कि दूसरी पीढ़ी जब आती है तो वो क्या करती है, क्योंकि जो पहली पीढ़ी होती है वो बड़े कठिन परिश्रम, संघर्ष, लड़ाई, जद्दोजहद उससे निकल कर आती है। उसके जीवन में कभी जो है उस तरह का आराम और सुख नहीं होता जो सत्ता का सुख कहा जाता है। उस, उसका पूरा जीवन संघर्ष का होता है। इसलिए उसमें जो आसपास के जो साथ के लोग होते हैं, जो आंदोलन में साथ देते हैं, इस लड़ाई में साथ देते हैं, उनमें एक तरह का भाईचारा होता है, उनके बारे में सोचते हैं और उस, उस हिसाब से जो है उसको बढ़ाने की आगे कोशिश करते हैं, राजनीतिक दल को, संगठन को उस दिशा में ले जाने की कोशिश करते हैं। लेकिन जब दूसरी पीढ़ी आती है तो उसने कोई संघर्ष तो किया नहीं है, वो आराम तलब होती है, उसने सब सुख ऐश्वर्य देखा है और उस हिसाब से उसका रिस्पॉन्स उस तरह का होता है। लेकिन एक, एक कनेक्ट होता है, पिछली पीढ़ी से जुड़ी हुई होती है वो, तो इसलिए ए, ए, उसके व्यवहार में आपको थोड़ा अंतर दिखाई देगा। अंतर मतलब उसके व्यवहार में थोड़ा संतुलन दिखाई देगा। लेकिन जब तीसरी पीढ़ी आती है तो इन सब से कटी हुई होती है, उसको कुछ करना नहीं पड़ा था, जो कुछ मिला है सब कुछ बना बनाया मिला है और उसको वो संभाल नहीं पाती है। और ये बात दूसरी पीढ़ी से भी शुरू हो सकती है।
तो इसलिए कौन सी डायनेस्टी कितने समय तक चलेगी, ये अगली पीढ़ी की प्रतिभा और उस, उसका उसका जो रणनीतिक कौशल है, राजनीति की रणनीति बनाने का कौशल है, पार्टी को आगे बढ़ाने का कौशल है, उस पर निर्भर करता है। तो आज कुछ नेताओं की बात करूंगा। उन नेताओं में आपको नाम बता दूं किन की बात होगी। एक उत्तर प्रदेश से शुरू करेंगे, देश का सबसे बड़ा राज्य है, AkhileshYadav. और यहाँ दूसरे नेता हैं एक बहुत छोटी पार्टी के, जयंत चौधरी। आनंद कुमार की बात करें या नहीं करें ये मैं सोच रहा था, लेकिन अभी अभी उस तरह से वो मतलब मायावती के जो भतीजे हैं उस तरह से प्रोमिनेंस में आए नहीं हैं, तो इसलिए शायद उनकी बात अभी करना जल्दबाजी होगी। फिर बिहार चलते हैं। बिहार में भी दो नेता हैं, TejashwiYadav लालू प्रसाद यादव के बेटे हैं और इस समय राज आरजेडी के अध्यक्ष हैं, राष्ट्रीय जनता दल के, और चिराग पासवान रामविलास पासवान के बेटे हैं और अपनी पार्टी के अध्यक्ष हैं। फिर इसके आगे आगे बढ़ें आप, दिल्ली के बगल में आ जाएं हरियाणा में। हरियाणा में एक तो मतलब परिवारों की बाढ़ ही है, बंसीलाल का परिवार, देवीलाल का परिवार, उसके बाद भूपेंद्र सिंह हुड्डा का परिवार। तो अभी जो राजनीतिक रूप से सक्रिय परिवार है उसमें भूपेंद्र सिंह हुड्डा का परिवार है और उनके बेटे दीपेंद्र हुड्डा। उसके आगे बढ़ें, पंजाब में जाएं तो अकाली दल के पुरोधा जो है प्रकाश सिंह बादल, उनके बेटे सुखबीर बादल। महाराष्ट्र पहुँचे तो बाल ठाकरे के पुत्र उद्धव ठाकरे, उसके बाद अब नई पीढ़ी जो है तीसरी पीढ़ी आदित्य ठाकरे, उनकी बात करते हैं। महाराष्ट्र के की राजनीति के चाणक्य समझे जाने वाले जो आजकल गली गली घूम रहे हैं शरद पवार, उनकी बेटी सुप्रिया सुले, उनकी बात करें तो ये जो राजनीति के युवराजों की टोली है, दरअसल आपको शायद अंदाज़ा हो, पता हो कि इन सब में आपस में बड़ी एका है। संसद में जो इनमें से जो लोग लोकसभा या राज्यसभा के सदस्य हैं, जब ये आपस में मिलते हैं तो बड़ी दोस्ती है इनमें, बड़ा सोशल, इनकी सोशल लाइफ जो है वो हाई क्लास सोसाइटी जो है पेज थ्री वाली, उस तरह की सोसाइटी का है और उसी में ये अपने को सहज महसूस करते हैं। उससे नीचे का जो क्लास है जहाँ से ये आए हैं उसको बड़ी हिकारत की नज़र से देखते हैं। और इस जब आप वंशवाद की बात कर रहे हों, परिवारवाद की बात कर रहे हों, तो युवराजों के युवराज, युवराज शिरोमणि RahulGandhi की बात कैसे भूल सकते हैं। और अब तो उनके साथ उनकी बहन प्रियंका वाड्रा भी है। तो इन सब को देखिए, इनकी राजनीति को देखिए। 18 साल हो गए RahulGandhi को संसदीय राजनीति में आए हुए।
ट्राइड, टेस्टेड, फेल्ड, ये ठप्पा लगा दीजिए। इतनी बार लॉन्च, रीलॉन्च, री रीलॉन्च, री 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 लॉन्च कितनी बार हो चुके हैं, फिर से उनको उदयपुर में लॉन्च करने की कोशिश हो रही है। एक बार फिर से उनको पार्टी अध्यक्ष बनाने की तैयारी हो रही है। ये वीडियो मैं शनिवार को बना रहा हूँ, तब तक ऐसा कुछ हुआ नहीं था। इतवार को वहाँ वहाँ से क्या घोषणा होगी, क्या आएगा पता नहीं है। लेकिन वो चिंतन शिविर वैसे तो तेरह से पंद्रह तक ही था, लेकिन ये मानकर चलिए कि RahulGandhi को पार्टी का फिर से अध्यक्ष बनाने की कोशिश हो रही है। अब RahulGandhi नौ दिन चले अढ़ाई कोस, वो आगे बढ़ ही नहीं पाते हैं, उनको धक्का दे के आगे बढ़ाया जाता है, वो फिर पीछे लौट आते हैं। प्रियंका वाड्रा को लेकर बड़ी उम्मीदें थी कांग्रेस पार्टी में और एक वर्ग को ख़ास तौर से कि वो आएंगी और सब कुछ बदल देंगी कांग्रेस में, कांग्रेस का कायाकल्प हो जाएगा। उन्होंने ऐसा कायाकल्प किया कि एक सरकार जो पंजाब में थी उसको डुबो दिया। उत्तर प्रदेश में हालत ये हो गई कि 400 में से तीन सौ बानवे तिरानवे सीटों पर जमानत जब्त हो गई। उसके अलावा छत्तीसगढ़ में टी एस सिंह देव और भूपेश बघेल का झगड़ा जो है उसमें वो भूपेश बघेल के साथ खड़ी हो गई। तो पार्टी में कौन किस बारे में फैसला ले रहा है ये किसी को पता नहीं है। कौन सा फैसला RahulGandhi ले रहे हैं, कौन सा सोनिया गांधी ले रही हैं, कौन सा प्रियंका वाड्रा ले रही हैं। अब आप देखिए हरियाणा में प्रदेश अध्यक्ष की नियुक्ति हुई। अब ये माना जा रहा है कि वो सोनिया गांधी ने की। आप कहेंगे कैसे पता कि सोनिया गांधी ने की, RahulGandhi ने नहीं की। ये उन नेताओं, इन तीनों नेताओं के आसपास के लोगों की के बयानों से पता चलता है। रणदीप सिंह सुरजेवाला घोषित रूप से RahulGandhi के अत्यंत करीबी हैं और इसीलिए इतने लंबे समय से प्रमुख प्रवक्ता के पद पर बने हुए हैं। वो उस पर ऐतराज़ जताते हैं कि ये चुनाव ठीक नहीं हुआ। अब सोनिया गांधी के फैसले पर रणदीप सुरजेवाला सार्वजनिक रूप से ऐतराज़ जताएं, ये RahulGandhi की मर्जी मंजूरी के बिना हो ही नहीं सकता है। तो इससे आप अंदाज़ा लगाइए कि क्या हो रहा है। तो ये ये तो है गांधी परिवार जो एक तरह से वट वृक्ष है वंशवाद की राजनीति का, जिसने सभी दलों को, भारत के सभी राजनीतिक दलों को, नेताओं को ये समझाया कि देश में भले ही राजे रजवाड़े चले गए हों, भले ही सामंतवाद चला गया हो, भले ही राजशाही चली गई हो, लेकिन परिवारवाद के फलने फूलने के लिए पर्याप्त उर्वर ज़मीन मौजूद है। आप अपने परिवार के लोगों को आगे बढ़ाइए, कोई कुछ नहीं बोलेगा, आपको जनता का समर्थन मिलेगा। क्योंकि लोगों के मन में है कि जो पिता कर रहा है या माँ कर रही है वही उसी व्यवसाय में बेटा या बेटी जाए तो इसमें कोई गलत नहीं है। वो इस बात को मानने को तैयार नहीं होते कि ये जो अनड्यू एडवांटेज मिलता है, ये जो बर्थ सर्टिफिकेट के, देखिए परिवार का कोई व्यक्ति राजनीति में जाए, एक व्यक्ति है उसके बाद बेटा बेटी या कोई पत्नी कोई जाए, वो बड़ी बात नहीं है, क्योंकि वो जाएगा तो उसको ज़्यादा से ज़्यादा इतना होगा कि उसको टिकट मिल जाएगा, लेकिन जीत हार जो है उस नेता के हाथ में नहीं है जिसके परिवार का व्यक्ति है। लेकिन जब बर्थ सर्टिफिकेट से पद तय होने लगता है कि कांग्रेस पार्टी में कांग्रेस अध्यक्ष रहेगा तो परिवार का ही व्यक्ति रहेगा, और परिस्थितियाँ अनुकूल होंगी तो प्रधानमंत्री भी उसी परिवार से होगा। उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी का अध्यक्ष कोई बनेगा मुलायम सिंह यादव के बाद तो उनका बेटा ही बनेगा और किसी के नाम पर विचार भी नहीं होगा। इसी तरह से आरजेडी में कोई अध्यक्ष बनेगा तो उनका बेटा बनेगा। लालू प्रसाद यादव जब जेल गए मुख्यमंत्री रहते हुए, उनको जेल जाना पड़ा तो उन्होंने अपनी पत्नी राबड़ी देवी को मुख्यमंत्री बना दिया। और इसी इसी तरह से आप नाम लेते जाइए, इन सबको एक तरह से इलेक्टोरल सैंक्शन हमारे देश के मतदाता ने दिया। उससे सभी पार्टियों में ये प्रवृत्ति बढ़ती गई कि अपने ही परिवार के लोगों को आगे बढ़ाना है, कार्यकर्ता दूसरे दर्जे पर आएगा, पहली कतार में हमारा परिवार होगा। तो आप देख लीजिए जिस तरह से तेलंगाना में हो रहा है, जिस तरह से आंध्र प्रदेश में चंद्रबाबू नायडू करने की कोशिश कर रहे हैं, नाकाम हो रहे हैं, जिस तरह से तमिलनाडु में करुणानिधि के बाद एम के स्टालिन आए हैं। तो ये ये आप एक एक करके राज्य देखते जाइए, आपको ये दिखाई देगा। लेकिन अगर आप देखिए कि AkhileshYadav पिता की विरासत तो उनको मिल गई, पार्टी के अध्यक्ष बन गए और पिता के रहते ही जब वो जिता कर लाए मुख्यमंत्री भी बन गए थे, लेकिन उसके बाद अपने बूते कुछ हासिल नहीं कर पाए। 2012 में मुख्यमंत्री बने थे, अब 2022 है, 2022, 10 साल हो गए। इन 10 सालों में वो कोई चुनाव नहीं जीत पाए। ये फ़र्क होता है जब आपको बना बनाया मिलता है और संघर्ष करके आए हों तो। और AkhileshYadav, मेरा मानना है, मैं पहले एक वीडियो में आपको बता भी चुका हूँ कि जब तक बीजेपी से मुकाबला होगा समाजवादी पार्टी का, AkhileshYadav कभी नहीं जीत पाएंगे। और ये कोई भविष्यवाणी नहीं कर रहा हूँ, ये ठोस तर्क के आधार पर, सामाजिक समीकरणों के आधार पर, राजनीतिक समीकरणों के आधार पर कह रहा हूँ। और उस वीडियो में विस्तार से बता चुका हूँ, इसलिए यहाँ नहीं बताऊँगा। इसी तरह से बिहार में जाइए तो आरजेडी, लेकिन बिहार जाने से पहले जयंत चौधरी की बात कर लेना ज़रूरी है। जयंत चौधरी चुनाव नतीजे आने के बाद से जयंत चौधरी कहाँ हैं किसी को पता नहीं, सिर्फ एक मौके को छोड़कर जब वो आज़म खान से मिलने गए थे। उनको भी अपने दादा से विरासत में राजनीति मिली है, चौधरी चरण सिंह, फिर उनके पिता चौधरी अजीत सिंह, अब वो।
अब ये परिवार जो पूरे प्रदेश पर और बल्कि कई राज्यों पर चौधरी चरण सिंह के समय जो है राजनीतिक वर्चस्व रखता था, राजनीतिक प्रभाव रखता था, वो अब सिमट कर दो तीन जिलों की पार्टी रह गया है। वो भी किसी से गठबंधन हो तब उसका प्रभाव दिखाई देता है। इसी तरह से बिहार में आइए तो TejashwiYadav और चिराग पासवान। TejashwiYadav को अभी साबित करना है। हालांकि पिछले विधानसभा चुनाव में आरजेडी ने अच्छी परफॉर्मेंस की, अच्छी मतलब उम्मीद से बेहतर की, लेकिन आप देखिए कि पिछले पंद्रह साल सत्रह साल से यानी 2005 से अब तक आरजेडी कोई चुनाव जीती नहीं है। सिर्फ 2015 में जब नीतीश कुमार और लालू यादव मिले थे, उस चुनाव को छोड़ दें तो अपने दम पर बहुमत उसके बाद कभी मिला नहीं है आरजेडी को। आगे भी मिलेगा इसकी कोई संभावना फिलहाल दिखाई नहीं देती है। वही हाल चिराग पासवान का है। उनको अभी साबित करना है कि वो रामविलास पासवान की जो विरासत थी, यानी उनका जो जनाधार था, उसको भी बचाकर रख पाएंगे कि नहीं। फिल्मी अंदाज में डायलॉग बोलना और भाषण देना वो अलग चीज़ है, ज़मीन पर कामयाबी हासिल करना अलग चीज़ है। इसी तरह से मैं मानता हूं कि एम के स्टालिन को भी अभी साबित करना है, अभी उनको समय दिया जाना चाहिए पाँच साल का। जो चुनकर आए हैं उनकी सरकार पाँच साल चले तब अंदाज़ा लगेगा कि वो किस दिशा में जाएंगे। लेकिन आदित्य ठाकरे को देखकर आप कह सकते हैं कि उद्धव ठाकरे ही इस टर्म के बाद ये मुख्यमंत्री बने हैं। जिस दिन वो मुख्यमंत्री पद से हटेंगे उसके बाद ठाकरे परिवार की राजनीति हाशिए पर जाने वाली है। पंजाब की बात करें, पंजाब में प्रकाश सिंह बादल का जो रुतबा था, जो उनका जनाधार था, जो उनका प्रभाव था, उसका दसवां हिस्सा भी सुखबीर बादल नहीं है। बल्कि दसवां हिस्सा कहना वो ये तुलना भी गलत होगी। सुखबीर बादल दरअसल अकाली दल के लिए विषबेल बन गए हैं। जब तक सुखबीर बादल अकाली दल के सर्वे सर्वा है, जब तक उनका प्रभाव है, जब तक उनके कब्जे में है अकाली दल, अकाली दल का कुछ नहीं होने वाला, सुखबीर बादल का तो कुछ होने ही वाला नहीं। लोगों के मन में उनके प्रति विरोध नहीं है, वो नफरत का भाव, हिकारत का भाव बन चुका है। ये, ये दस साल के राज में उन्होंने कमाया है, यही उनकी राजनीतिक कमाई है। ये, ये लोगों में जो उनके प्रति ये भाव आया है, ये, ये सिर्फ उन, उनके सुखबीर बादल की कमाई है। हरियाणा में बात करें तो भूपेंद्र सिंह हुड्डा ज़मीन के नेता हैं, जनाधार है उनका। हरियाणा में इस समय कांग्रेस का मतलब भूपेंद्र सिंह हुड्डा।
कुमारी शैलजा को सोनिया गांधी ने प्रदेश अध्यक्ष बनाया और जब तक प्रदेश अध्यक्ष रही भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने उनको अपनी टीम नहीं बनाने दिया। ये असर है भूपेंद्र हुड्डा का। और उनको हटाकर दूसरे को बनाया गया अध्यक्ष जो, जो जिसको चाहते थे भूपेंद्र सिंह हुड्डा। इतने प्रभाव, इतना जनाधार, इतना सब कुछ होने की, इतनी ताकत होने के बावजूद उनका बेटा, उसका राजनीतिक करियर आगे नहीं बढ़ रहा है। उस अभी भी पिता के कंधे पर सवार है। पिता से अलग उसकी अपनी कोई राजनीतिक छवि नहीं है। तो ये जो भारतीय राजनीति के युवराज हैं, इनको विरासत में किसी को गद्दी मिल गई है, यानी सत्ता मिल गई है, किसी को संगठन की सत्ता मिल गई है, और वो जब तक चाहेंगे तब तक बने रहेंगे। लेकिन जहाँ तक मतदाता का सवाल है, मतदाता आज से 75 साल पहले जैसा सोचता था, आज़ादी के पहले की बात नहीं कर रहा हूँ, जब से आज़ाद हुए हैं तब से, और अब जैसे सोच रहा है उसमें बड़ा भारी अंतर आया है। परिवारवाद की जो नीति है, परिवारवाद की जो राजनीति है, वंशवाद की जो राजनीति है, उसका डिमिनिशिंग रिटर्न मिलना शुरू हो गया है। लोगों ने परिवारवादियों को रिजेक्ट करना शुरू कर दिया है। उनको लगा, लगने लगा है कि ये और कुछ भी सोचते हों और कुछ भी चाहते हों, अपने स्वार्थ, अपने परिवार के स्वार्थ से आगे ये देख नहीं पाते। ये आम जनता के भले के बारे में नहीं सोचते हैं, ये सिर्फ अपने और अपने परिवार के बारे में सोचते हैं। तो इसलिए भारतीय राजनीति के ये जो युवराज जब तक हैं तब तक भारतीय जनता पार्टी का और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का मार्ग निष्कंटक रहेगा। इस बात को नरेंद्र मोदी समझ गए। ये जो लोगों की सोच में बदलाव आया है, इसको प्रधानमंत्री ने अच्छी तरह से समझ लिया है और इसीलिए आप देखें तो लगातार परिवारवाद और वंशवाद पर हमला कर रहे हैं। ये वंशवादी, ये परिवारवादी, इन्होंने देश को बर्बाद किया और अपनी पार्टी में परिवर्तन, बड़े पैमाने पर परिवर्तन। अभी 5 राज्यों के चुनाव हुए, उसमें सांसदों और मंत्रियों के जो है बेटे बेटियों को टिकट नहीं दिया, ये फैसला प्रधानमंत्री के स्तर पर हुआ। इसी तरह से जो नेता है पार्टी में, संगठन में पद पर है, सरकार में पद पर है, उसके बेटे बेटी को दूसरा पद नहीं मिलेगा, वो मंत्री नहीं बन सकता। ये इसके उदाहरण आपको पूरे भाजपा में दिखाई पड़ेंगे, एक दो अपवादों को छोड़ दीजिए। तो अब ये जो नियम और, और परंपरा दोनों स्थापित कर रहे हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, उसकी आँच परिवारवादी पार्टियों तक पहुंचने लगी है। ये जो मैं कह रहा हूं कि ये डिमिनिशिंग रिटर्न है अब परिवारवाद की राजनीति का, वो आपको आने वाले दिनों में और ज़्यादा दिखाई देगा।
और जब ये लगातार हार जो है उन पार्टियों के जो दूसरे नेता हैं उनको मजबूर करेगी कि इनके अलावा इनके विकल्प पर विचार किया जाना चाहिए। कांग्रेस पार्टी में ये ये सुगबुगाहट, ये ये बेचैनी लंबे समय से है, बस किसी की हिम्मत नहीं हो रही है। बिल्ली के गले में घंटी कौन बांधे, ये इसके लिए कोई आगे नहीं आ रहा है। लेकिन ऐसे ऐसे मामलों में, ऐसे माहौल में वो बहुत लंबा समय लगता नहीं, वो समय दूर नहीं है जब ये शुरुआत होगी। और जिस दिन कांग्रेस पार्टी में इसकी शुरुआत हुई, गांधी परिवार के खिलाफ विद्रोह का झंडा सचमुच बुलंद हुआ, केवल आलोचना बयान तक नहीं रहा। उस दिन बाकी राजनीतिक दलों में जो परिवारवादी हैं, वंशवादी हैं, वहाँ भी आपको परिवर्तन होने की शुरुआत होती हुई दिखाई देगी। तो ये परिवारवाद की राजनीति, इस पर जो है आने वाले समय में और बहुत कुछ देखने को मिलेगा। तो आज के अंक में इतना ही, अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। आपसे अनुरोध है कि ये चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नमस्कार।